नमस्ति जेशी किष्णा आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने चैनल हम सब का आरोग्यमें आज हम बात करेंगी गारजर के बारे में गारजर एक ऐसी सब्जी है जिसमें बहुत से पौश्टिक तक्रू होते हैं इसका प्योग सब्जी की साथ सता आप सलात बना कर इसका जूज बना कर इसका अचार आधी बना कर आप इसका इंटे कर सकते हैं गारजर में विटामिन A, विटामिन C, विटामिन K, पोटाशियम वो आятरन जैसे बहुत से पौशर तक्रू होते हैं गाजर खाने से ना सिर्फ शरीर को पोशे तत्व मिलते हैं बल्कि कई शारीरी जिमारियों से भी बच्चा होता है आंकों के लिए बहुत अच्छी है गाजर इसमें बीटा कैरोटिन एक और्गैनिक पिग्मेंट होता है उम्र की कारण होने वाली आंकों की समस्या से आराम दिलवाने में बीटा कैरोटिन लावधायक होता है इसमें विटामिन C होता है आंकों के लिए बहुत ही अच्छा है जो चाहते हैं उम्र बढ़ने के साथ साथ आंकों की प्रॉब्लम ना हो पहले ही गाजर खाना आप शुरू कर दिजिए यह हार्ट की हेल्थ के लिए भी बहुत अच्छा है गाजर का सेवन आप सलात के रूप में खाने के साथ खाने से भोजन जल्दी पचता है अगर आपको सन बर्न हो गया है तो गाजर का जूस लगाना चाहिए जो सूरज की तेज किन्नों से होने वाले नुकसान से बचाता है गाजर के जूस को आइस ट्रे में डाल कर आइस क्यू बना ले जहां सन बर्न हो गया है वहाँ उप्योग करें बहुत ही जल्दी आपको फायदा मिलेगा आराम मिलेगा इसमें प्रोटीन, आइरन, विटामीं C होते हैं जो बालों को हेल्दी रखने के लिए बहुत व्यूजफूल है अगर आप बालों की ग्रोथ चाहते हैं तो गाजर का जूस उसकी सबची आप सलात के रूप में इसको जरूर से एड़ करें अपने लाइफ में, मदुमेश इग्रसिव र्यक्ति भी जिनको डाइबटीस है वो लोग भी गाजर को अपने डाइट में जरूर से शामिल करें गाजर का जूस खून में शक्कर की मात्रा को नियंतित करता है तो जिनको डाइबटीज है वो भी इसको जरूर से इंटेक करें गाजर के बहुत से फायदे हैं आप इसको डेली लाइफ में एड करें जरूर खाएं, खुद भी खाएं, बच्चों को भी खिलाएं अब बच्चों को इसका जूस बना कर भी दे सकते हैं हेल्दी रहें, क्योंकि जो फिट है वो हर जगा हिट है ऐसे ही हेल्दी वीडियोस में लाते रहोंगी जुड़े रही मेरे चैनल के साथ अगर मेरा चैनल अच्छा लगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि नेक्स्ट नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिले अपने फैमिली फ्रेंड्स के साथ शेर कीजिए अपना कमेंट करना ना भूलें आपका एक कमेंट मेरे को प्रोच साहित करता है मेरे को मोटिवेट करता है आगे बढ़ने के लिए अपना कूख ख्याल रखें थैंक यू थैंक यू फॉर वाचिंग